अगर आपको एक सिंपल सी और इफेक्टिव Strategy चाहिए तो जिस Strategy को मैं backtest कर रहा हूँ पिछले सात महीने से, ये Strategy आपके लिए बेनिफिशियल हो सकती है। कैसे हो सकती है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर मैं शेयर करने वाला हूँ और साथ ही साथ आपको आज का एग्जाम्पल भी दिखाने वाला हूँ कि कहाँ पे एंट्री मिली और किस तरीके से इस एंट्री को प्लान करके आप जो अपने प्रॉफिट्स का जो विनिंग रेट है उसको बढ़ा सकते थे। चलिए शुरुआत करते हैं। banknifty का पाँच मिनट का चार्ट मैंने लगाया हुआ है, सात महीने का डेटा भी आपको शो करूंगा जो मैंने बैक टेस्टिंग फॉरवर्ड टेस्टिंग किया है। तमाम इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपके साथ डिटेल में शेयर करने वाला हूं। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे bank nifty के पाँच मिनट के चार्ट के अंदर तो दिन की शुरुआत होती है एक बुलिश कैंडल के साथ में, दूसरी कैंडल भी बुलिश होती है, थर्ड कैंडल हमारी बेरिश होती है, जहां पे अगर आप देखें तो 5 EMA की लाइन मैंने यहाँ पे प्लॉट किया हुआ है। अब ये 5 EMA की लाइन अगर आपको नहीं लगाना आता है तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे EMA जो है ये मैं हटा देता हूँ, आपको लगा के दिखा देता हूँ एक बार, जो लोग नए हैं उनके लिए मैं ये कर रहा हूँ। इंडिकेटर सेक्शन में जाइए, जो भी प्लेटफॉर्म आप यूज़ कर रहे हैं वहाँ इंडिकेटर में क्लिक कीजिए, वहाँ पे टाइप कीजिए EMA। EMA में सबसे पहले ऊपर आ जाएगा मूविंग एवरेज एक्सपोनेंशियल, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद एक लाइन यहाँ पे प्लॉट हो जाएगी। बाय डिफ़ॉल्ट के लाइन नाइन कैंडल्स का होता है, यानी कि जो नौ कैंडल्स का जो एवरेज है उसको ये क्या करता है, प्लॉट करता है चार्ट पे। लेकिन इसको हमें क्या करना है, फाइव कैंडल का एवरेज बनाना है। तो इसके सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के दो तरीके हैं, या तो आप इस मूविंग एवरेज की लाइन को डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पे आ जाएगा लेंथ नाइन है, इसको आप कर दीजिए फाइव। जैसे ही आप इसको फाइव कर देंगे, थोड़ा सा कलर इसका ब्लैक कर देते हैं ताकि क्लियरली विजिबल रहे। ये हो गया यहाँ पे, और इसके बाद इसको हमने सेट कर दिया चार्ट पे। अब अगर आप देखोगे तो इसमें रूल क्या होता है कि जब भी कोई कैंडल 5 EMA के ऊपर क्लोजिंग दे दे और उसका लो टच नहीं कर रहा हो 5 EMA को, ऐसे में अगर लो ब्रेक होता है तो आप एंट्री लेते हैं और सेम कैंडल का आपका जो हाई होता है वो स्टॉप लॉस होता है। तो इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो ये वाली जो कैंडल है, ये रेड वाली बेयरिश कैंडल, ये वो एंट्री क्राइटेरिया फुलफिल करता है। यहाँ तो इसके लो ब्रेक होने पे एंट्री और इसी कैंडल का हाई जो है आपका स्टॉप लॉस। और उसके बाद आप टारगेट कितना एक्सपेक्ट करते हैं, वो है आपका वन इस टू थ्री। तो अगर मैं नीचे करके आपको दिखाऊं तो इसमें वन इस टू थ्री मिला कि नहीं, आप देखेंगे यहाँ पे वन इस टू थ्री जो है इसमें मिल गया है। थोड़ा सा नीचे मुझे करना पड़ेगा, दिस इज द पॉइंट, ठीक है। तो वन इस टू थ्री इसके अंदर मिल गया। पॉइंट वाइज अगर मैं बात करूं तो टारगेट कितना मिला है, टू थर्टी नाइन पॉइंट्स का। bank nifty के अंदर टू थर्टी नाइन पॉइंट्स स्पॉट के चार्ट पे निकालना इज द बिग थिंग, लेकिन इस Strategy से आपको मिला है। लेकिन अब आप देख रहे हैं कि इतना बड़ा पॉइंट तो मिल गया, क्या ऐसा बार-बार होगा? हाँ जी, बार-बार भी होगा, लेकिन इसके अंदर एक प्लानिंग के साथ ट्रेड लेना पड़ेगा। ऐसा क्यों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये जो शीट है जो मैंने ओपन कर रखा है, ये है आपका पिछले सात महीने का डेटा। मैंने इसके अंदर जनवरी का डेटा भी ऐड कर दिया है। जो लोग पुराने हैं, कंटिन्यूसली वीडियोस देख रहे हैं चैनल पे, तो जैन का डेटा इंक्लूडेड नहीं था, तो मैंने सोचा इस साल का पूरा डेटा हमारे पास होना चाहिए, तो मैंने जैन का भी बैक टेस्टिंग करके डेटा इसके अंदर इंक्लूड कर दिया है। एंड बेस्ट पार्ट, जनवरी जो था हमारे लिए प्रॉफिटेबल था। तो अगर आप देखो कि पिछले वीडियोस के अंदर हमारा जो प्रॉफिट था समवेयर अराउंड 225-226 परसेंट के आसपास था, लेकिन जैन का डेटा ऐड करने के बाद और आज का जो 238 पॉइंट हमें कैप्चर होता है वो ऐड करने के बाद जो गेन परसेंटेज है वो 335 परसेंट के पास पहुँच गया है। ठीक है, अब लेकिन यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान देनी है, ये 335 परसेंट देख के आप ट्रेड करना ब्लाइंडली चालू मत कर देना। आपको दिख रहा है कि कैपिटल तो तिगुना हो गया, आप इसको देख के जो है ट्रेड करना चालू कर देंगे, लेकिन कुछ इसके बहुत ही बारीक पॉइंट्स जिसको समझना ज़रूरी है, क्योंकि मैंने सात महीने की बैक टेस्टिंग मैनुअली की है, कोई सिस्टम से नहीं किया, मैनुअल किया है, तो इसलिए मुझे पता चल गया है कि कौन सी जगह पे ये 5 EMA Strategy काम करता है और कौन से ऐसे पोजीशंस होते हैं जहां पे आपके एसएल्स हिट होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इन्हीं सारी बातों को बताने के लिए मैं संडे को, ये जो आने वाला संडे है, शाम में यानी तकरीबन चार बजे के आसपास जो है एक लाइव सेशन कंडक्ट कर रहा हूँ। आप उसका पार्ट बन सकते हैं, उसको ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए WhatsApp का नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। एक नॉमिनल सी फ़ी है, उसको पे करके आप उस सेशन का पार्ट बन सकते हैं अगर आपको ये सीखना है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी में वो कौन-कौन से पॉइंट्स हैं मैं आपको कुछ थोड़ा सा आइडिया दे देता हूँ। जैसे यहाँ पे अगर आप देखो कि फेब मार्च, यहाँ पे जैन भी मैं ऐड कर दूंगा, तो कहने का मतलब ये है कि जो दो महीने हैं अप्रैल का और जुलाई का, इसके अंदर जो है हमारा, आप अप्रैल में देखोगे तो 125 परसेंट का लॉस हुआ था। यानी अगर मान लो आप मेरी ये शीट मार्च के मंथ में देखते हो, आपको अच्छा लगता, और अगर आप अप्रैल में ट्रेड करना चालू करते तो जो भी कैपिटल आप लगाते वो सारा का सारा लॉस हो जाता, प्लस ब्रोकरेज आपको अपने घर से देना पड़ता, क्योंकि 125 परसेंट का लॉस है। इन द सेम वे जुलाई के मंथ में अगर आज का डेटा मैं हटा दूं 238 पॉइंट्स का, तो 110 परसेंट के आसपास का लॉस है जुलाई के मंथ में भी। और आज का डेटा अगर मैं ऐड करूंगा तो वो थोड़ा सा इसके अंदर चेंजेस आ जाएगा, ये तकरीबन पहुंच जाएगा 80 या 85 के आसपास पहुंच जाएगा। ठीक है, लेकिन फिर भी 85 परसेंट का लॉस तो अभी भी है। अब देखना ये है कि आने वाले 10 दिनों के अंदर, जो 10 दिन जुलाई में बचे हुए हैं, ये पॉजिटिव होता है कि नहीं होता है या ये नेगेटिव में ही क्लोजिंग होता है। तो अगर आप ये जून में भी मेरी शीट देख लेते और अगर आप trading करना चालू करते जुलाई से, तो आपका कैपिटल जो है 85 परसेंट के आसपास वाइप आउट हो जाता। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनको ध्यान में रखना है। इसके अलावा अगर आप देखोगे विनिंग परसेंटेज सिर्फ 29 परसेंट है। ये भी एरिया ऑफ कंसर्न है कि अगर आप 100 ट्रेड लेते हो तो 100 ट्रेड में से 71 ट्रेड्स आपके लॉस में जाएंगे और सिर्फ 31 ट्रेड ऐसे होंगे, नॉट इकतीस, 29 ट्रेड्स ऐसे होंगे जिसके अंदर आपको Profit देखने को मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, साइकोलॉजी को मेंटेन करना, 70 ट्रेड के अंदर लॉस देखना बैक टू बैक, ये बहुत ही बड़ा चैलेंज है। इसको कैसे इंप्रूव किया जाए, ये तो तब है 29 परसेंट जब आपने ब्लाइंडली ट्रेड लिया है, बिल्कुल ब्लाइंड। इसमें क्या-क्या बातें खास हैं जिनको ध्यान में रख के आप इसको इंप्रूव कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें जो है मैं लाइव सेशन के अंदर जो है शेयर करने वाला हूँ संडे को। तो दो दिन ही है, अगर आप उसका पार्ट बनना चाहते हैं तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, कनेक्ट कीजिए, नॉमिनल सी फ़ी है, पे कीजिए और उसके बाद उसको ज्वाइन करके उसमें लाइव मेरे साथ सीखिए कि क्या-क्या चीज़ें सात महीने में मैंने ऑब्जर्व करी हैं, जिससे आप सबसे पहले क्या कर पाएंगे, ये जो 29% का विनिंग रेट है, इसको इम्प्रूव करेंगे। साथ ही साथ जो इस तरह की सिचुएशन आ रही है अप्रैल और जुलाई के अंदर, इसको कैसे हम बचें इससे, ठीक है, ये जानना ज़रूरी है। और जो अनवांटेड एसएल्स जो हमारे हिट हो रहे हैं उसको कैसे कम करें, अनवांटेड एसएल्स कैसे कम करें, कौन सा हाई क्वालिटी ट्रेड होता है, मल्टीपल कॉन्फर्मेशन के साथ ट्रेड कैसे लें, ये तमाम इन्फॉर्मेशन जो है आपको इस सेशन के अंदर समझने को मिलेगा। ट्रेड्स के नंबर की बात करें तो 281 है, ठीक है। और अगर यहाँ पे एक चीज़ और आपको दिखाने की मैंने कोशिश की है कि अगर आप डे वाइज देखोगे, ठीक है, तो कौन से दिन आपको सबसे ज़्यादा जो है फ़ायदेमंद रहा है, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 35% यानी वेंसडे को ट्रेड अगर आप लेते हैं तो वो सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए रहता है अभी के डेटा के अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके अलावा अगर आप देखोगे कि 35 के बाद यहाँ पे 34 मंडे वाला डेटा भी इंप्रूव हो गया है। मंडे के दिन भी अगर आप ट्रेड लेते हैं तो ठीक रहता है। सबसे ज़्यादा जो लॉस होता है वो है आपका फ्राइडे वाले दिन। फ्राइडे और ट्यूसडे आपके लिए बहुत ही बेकार दिन होता है। तो इस डेटा के बेसिस पे आपका क्या कंक्लूजन निकलता है कि अगर 5 EMA strategy को आप यूज़ कर रहे हैं तो फ्राइडे को थोड़ा सा ज़्यादा विजिलेंट रहिए। फ्राइडे को आप अनवांटेड ट्रेड्स ना लें, कोशिश करें कि ना ही लें, और अगर लेते भी हैं तो जब हाई क्वालिटी ट्रेड मिलता है तो लें। और मंगलवार को भी यही करना है। बाकी जो दिन है वो थोड़े से आपके ठीक हैं, उन दिनों में आप ट्रेड ले सकते हैं क्योंकि 32%, 34% और 35% ये ऑलमोस्ट आसपास ही हैं। लेकिन 26 और 20 ये बिल्कुल डेविएट करते हैं, यानी कि इन दिन दो दिनों में अगर आप ट्रेड लेते हो मंडे, नॉट मंडे, ट्यूसडे और फ्राइडे को, तो ये आपके लिए लॉस, लॉस मेकिंग डे हो सकता है। तो ये तो एक डेटा पॉइंट है, ऐसे कई सारे डेटा पॉइंट्स जो है मैं लाइव सेशन के अंदर शेयर करने वाला हूं आपके साथ में। तो जल्दी से उसका पार्ट बन जाइए और कोई भी क्वेश्चन अगर आपका है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के बता सकते हैं। ये वीडियो अगर आपको ज़रा भी इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियोस बनाने में एफर्ट्स लगता है। जब आप वीडियो को लाइक करते हैं तो मुझे पता चलता है कि वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल था। और चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके से मैं बैक टेस्टिंग, फॉरवर्ड टेस्टिंग का डेटा अलग-अलग strategies पे आपके साथ शेयर करता रहूंगा और जिससे आप डिसीजन ले पाएंगे कि कौन सी Strategy आपके लिए बेटर है। ठीक है, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.